नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे science faculty science faculty of Allahabad विश्वविद्यालय ऑक्सफोर्ड ऑफ ईस्ट की, उसके काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में, उसकी ऑफिशियल कट ऑफ के बारे में, सॉरी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, और फिर उसके बाद जो पिछले साल की ऑफिशियल कट ऑफ थी उसके साथ इस बार की कट ऑफ का कंपैरिजन करेंगे ताकि एग्जैक्ट कट ऑफ निकाली जा सके। रिपोर्टिंग टाइम, काउंसलिंग से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देंगे और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट साइंस मैथ्स के केस में क्या लगता है Bsc के केस में, उसको हम आपको बताएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको काउंसलिंग को लेकर होनी चाहिए, इसलिए क्योंकि जब आपका कट ऑफ आएगी तब आपके पास समय बहुत ही कम रहेगा उन सारी चीज़ों को समझने के लिए, इसलिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ। रिपोर्टिंग टाइम नाइन ए एम से ट्वेल्व नून होगी। मतलब ये है जो आपका कट ऑफ आने वाला है, शायद बहुत सारे न्यूज़पेपर जिक्र कर रहे हैं कि आपका काउंसलिंग शेड्यूल जो होगा, जो काउंसलिंग होगी वो ऑनलाइन होंगी, मतलब आप अपने घर पर बेड पर लेटे लेटे <laughs> कर सकते हैं काउंसलिंग। लेकिन जहाँ तक मेरा अंदेशा है वो ऑनलाइन ना होकर ऑफलाइन ही होगी, क्योंकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की वेबसाइट इतनी अच्छी नहीं है कि वो आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन करा सकें। ठीक है, आप लोगों ने देखा ही होगा फॉर्म भरते समय जो करेक्शन की डेट आई थी मार्कशीट अपलोड करने के लिए, नंबर्स कितना पापड़ बेलने पड़े आपको। फ़िलहाल कट ऑफ देखते हैं। रिपोर्टिंग टाइम नाइन ए एम से ट्वेल्व नून है, मतलब नौ से बारह आपको जाना है। कहाँ जाना है? प्रवेश भवन। प्रवेश भवन की लोकेशन है बैंक रोड के अंदर एक हॉस्टल है उसके अंदर। ठीक है, तो वहाँ जाना है आपको सारे डॉक्यूमेंट्स और उसकी फ़ोटोकॉपी लेकर। नौ से बारह के बीच आपको फॉर्म मिलेगा और उसी बारह के बीच में आपको सबमिट करना होगा फिल करके। दो सेट बनाने होंगे, एक ओरिजिनल का एक डुप्लीकेट का, दो और डुप्लीकेट वाले में अपनी सिग्नेचर करनी होगी। ठीक है, काउंसलिंग एडमिशन स्टार्ट होगा टू पी एम से। आपको फ़ीस वगैरह लेकर जानी है क्योंकि तुरंत एडमिशन कराना होता है। तो टू पी एम से आपके नाम को बुलाया जाएगा, जैसी आपकी रैंक और मार्क्स होंगे। सुनना पड़ेगा कान लगा के, नहीं तो मिस हो गया तो समझ लो चला गया आपका एडमिशन। अगली कट ऑफ आएगी तभी पॉसिबल है, उस दिन तो मुश्किल है। तो कट ऑफ क्या रहने वाली है? पिछले साल की कट ऑफ है बीस जून दो हज़ार उन्नीस दिन थर्सडे को, शायद आज थर्सडे है तो आज ही के दिन आई थी <laughs> बीस जून दो हज़ार उन्नीस को। ठीक है, और इस बार आने वाली है नेक्स्ट वीक, मतलब अक्टूबर के नेक्स्ट वीक में आपकी कट ऑफ आ सकती है। फर्स्ट वीक के लास्ट डेज में, मतलब चार से पाँच में, चार से पाँच छः में रिजल्ट आएगा, उसके बाद दस के आसपास आपकी कट ऑफ आ जाएगी पहली। तो पिछले साल की पहली कट ऑफ थी 168 प्लस अनरिजर्व कैटेगरी की, ठीक है। और इस बार जो कट ऑफ होने वाली है वो आपकी जाने वाली है, मतलब पेपर थोड़ा क्या था, न्यूमेरिकल इस बार थोड़ा ज़्यादा आ गए थे, ठीक है। पेपर ज़्यादा नॉर्मल भी नहीं था, इजी भी नहीं था और ज़्यादा टफ भी नहीं था। टफ कह सकते हो, लिटिल बिट टफ था, लेकिन उतना नहीं। इसलिए कट ऑफ जो है ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करने वाली है, फिर भी आपकी मैक्सिमम कट ऑफ इंक्रीज़ करेगी छः से सात परसेंट। मतलब सबसे कम जो कट ऑफ इंक्रीमेंट है वो Bsc के केस में है, ओके। तो 168 प्लस है पिछले साल की, तो इस बार की कट ऑफ होगी पहली लिस्ट में अनरिजर्व मतलब ऑल कैटेगरी की, वो है 175 प्लस, ठीक है। 175 प्लस ये होगी मैक्सिमम। मिनिमम की बात करें तो 172, ये अनरिजर्व मतलब जनरल कैटेगरी की कट ऑफ होगी। कोई भी जाकर अगर इतना नंबर है तो एडमिशन ले सकता है, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो 168 जो है मैक्सिमम हो सकती है, मिनिमम 165, घुमा फिरा के 1-2% कम ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन यही आसपास रहने वाली है। ओबीसी देख लो 168 प्लस, 168 मैक्सिमम, 165 मिनिमम, पहली कट ऑफ की बात कर रहा हूँ। एडमिशन तो सबको मिल जाएगा जिसका भी स्कोर 140 प्लस होगा, ठीक है, फिर चाहे वो Bsc बायो का हो या फिर Bsc मैथ। Bsc बायो में अगर आपका 130 प्लस भी है तो एडमिशन कंफर्म समझो, और Bsc मैथ्स में 140 प्लस है तो एडमिशन कंफर्म समझो। जनरल वाले भले चूक जाएं लेकिन ओबीसी वगैरह तो कंफर्म समझो, ठीक है। शेड्यूल ट्राइब की बात करते हैं, अभी एससी ईडब्ल्यूएस की बात करो। ईडब्ल्यूएस पिछली बार कट ऑफ लेट में आई थी इसलिए यहाँ मेंशन नहीं है, लेकिन कट ऑफ जो रहने वाली है बहुत ज़्यादा इस बार एप्लीकेंट हैं ईडब्ल्यूएस की, ये बात समझ लेना। तो कट ऑफ में ज़्यादा अंतर नहीं आने वाला है जनरल और ईडब्ल्यूएस के, फिर भी थोड़ा बहुत अंतर रहेगा। तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है 170 फिक्स समझो, 170 170 फिक्स समझो, थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए तो बात की बात है, लेकिन 170 फिक्स है। एससी की बात कर लेते हैं 150 प्लस, 150 प्लस 150 से ज़्यादा अगर आपका है तो एडमिशन आराम से होगा, पहली लिस्ट में पहले लिस्ट की बात है। बाकी तो आपका एडमिशन हो सकता है हंड्रेड वन हंड्रेड तक, हंड्रेड वन टेन हंड्रेड मतलब 110 तक, ठीक है। एसटी की ऑल कैटेगरी ऑल स्टूडेंट, ठीक है, एसटी वाले आराम से जाएंगे, बढ़िया आराम से बॉटल वगैरह लेके आराम से उनका एडमिशन होगा, डोंट वरी, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड की बात कर लेते हैं। आपको अपना एडमिट कार्ड संभाल के रखना है जिस पे स्टैंप लगा होगा। जब आप सेंटर पे गए होंगे तो पेपर देने से पहले वहाँ स्टैंप लगता है, तो उससे लगा होगा, उसको संभाल के रखना, ओरिजिनल चाहिए।
फोटोकॉपी भी करा के रख लो। स्कोर कार्ड जो आएगा आपका रिजल्ट में वो रखना है। मार्कशीट टेंथ ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट के साथ दोनों लगेगी, ठीक है, ट्वेल्थ की और टेंथ की, इलेवेंथ कोई मैटर नहीं करता है। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या फिर माइग्रेशन सर्टिफिकेट, टीसी और माइग्रेशन में एक लगेगा। रिसेंट कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, सब सुन लो ध्यान से, OBC, EWS, SC, ST, general का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, उनको रिजर्वेशन लेना नहीं है तो उनको कोई सर्टिफिकेट नहीं देना है। तो OBC, ST, ST, SC और ईडब्ल्यूएस, इन चारों को अपने रिसेंट सर्टिफिकेट रखने हैं, मतलब छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। Two recent passport size colour photo, कम से कम तीन लेके जाना है आपको, यहाँ दो मेंशन है, इसको भूल जाओ। आधार कार्ड ओरिजिनल फोटोकॉपी दोनों रखनी है। The admission shall be made strictly as per merit and subject to the availability of seat. तो इसको छोड़ो, अगर कट ऑफ अच्छा है, नंबर अच्छे हैं तो एडमिशन तो कंफर्म है, बाकी भगवान के ऊपर है, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए Bsc बायो की कट ऑफ के साथ, then Bsc होम साइंस की कट ऑफ के साथ, ठीक है। ख्याल रखिए अच्छे से, रिजल्ट का वेट करिए, बिल्कुल पैनिक मत होइए, एडमिशन कंफर्म है। अगर आपने स्कोर किया है थोड़ा सा अच्छा, 130 प्लस स्कोर किया है तो एडमिशन कंफर्म है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए।